अब भारतीय सेनाएं उन्नीस सौ बासठ जैसी स्थिति में नहीं हैं। गलवान हो या तवांग, चीन की हर कुटिल चाल का मुंहतोड़ जवाब देने के लिए भारतीय military तैयार है। चाहे वह जमीन हो, आसमान हो या फिर समुद्र, भारत के पास कई ऐसे हथियार हैं जिनकी ताकत से चीन भी खौफजदा है। वो जानता है कि अगर भारत ने इन हथियारों का इस्तेमाल किया तो नुकसान ज़्यादा होगा, इसलिए वह हाथापाई, बल्लम और डंडे जैसे हथियारों का उपयोग करता है, भारतीय जवानों को भड़काता है। 9 दिसंबर 2022 को तवांग में भारतीय जवानों ने जिस तरह चीनी सैनिकों को कूट कूट कर भगाया, वो देखने लायक था। आइए जानते हैं कि भारत के वो कौन से हथियार हैं जो एलएसी के पास तैनात हैं। कौन से ऐसे हथियार हैं जो लंबी दूरी से ही चीन के सीमाई इलाके में तबाही मचा सकते हैं। भारतीय जवान आधुनिक हथियारों से लैस हैं। कई स्वदेशी और ताकतवर हथियार भी दिए गए हैं। सीमा पर ऐसे तोपों और आर्टिलरी की तैनाती की गई है जो किसी भी समय चीन की सेना को धूल चटा सकते हैं। Number one, Pinaka rocket system. Pinaka rocket system का नाम भगवान शिव के धनुष पिनाक पर रखा गया है। पिनाका सिस्टम 44 सेकंड में 12 रॉकेट दागता है, मतलब हर 4 सेकंड में एक रॉकेट। इसकी रेंज 7 से 90 किलोमीटर है। पिनाका रॉकेट के ऊपर high explosive fragmentation HMX cluster bomb, anti personnel, anti tank और बारूदी सुरंग उड़ाने वाले हथियार लग सकते हैं। ये रॉकेट 100 किलोग्राम वजन का हथियार उठाने में सक्षम है। ये पाँच हज़ार सात सौ सत्तावन दशमलव सात शून्य के एम प्रति घंटा की रफ्तार से दुश्मन की ओर बढ़ता है, यानी एक सेकंड में एक दशमलव छः एक के एम की स्पीड से हमला। दुश्मन को मौका नहीं मिलेगा कि वो टारगेट एरिया से दूर भाग पाए। Number two, K nine Vajra tanks. K नौ वज्रती को भारतीय रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन और लार्सेन एंड टुब्रो मिलकर बनाया है। यह 155 मिलीमीटर की सेल्फ प्रोपेल्ड आर्टिलरी है। इसके गोले की रेंज 18 से चौवन किलोमीटर तक है, मतलब इतनी दूर बैठा दुश्मन बच नहीं सकता। इसमें 48 गोले स्टोर होते हैं। ऑपरेशनल रेंज 360 किलोमीटर और अधिकतम गति 67 किलोमीटर प्रति घंटा है। नंबर थ्री, एम सात सौ सतहत्तर हाउत्सा। अरुणाचल प्रदेश में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर भारतीय सेना ने एम सात सौ सतहत्तर अल्ट्रा लाइट हॉवित्जर को तैनात कर दिया है। इन तोपों को आसानी से कहीं भी पहुंचाया जा सकता है। लैक पर पर्याप्त मात्रा में इन तोपों की तैनाती की गई है।
भारत के पास करीब 3500 किलोमीटर लंबी लैक है, जिस पर भारतीय सेना सभी जरूरी और रणनीतिक पोजीशन पर तैनात है। कुछ महीने पहले एक सैन्य अधिकारी ने कहा था कि हम अब चीन से लोहा लेने के लिए ज़्यादा अच्छी स्थिति में हैं। भारतीय सेना के पास 110 हॉवित्जर हैं, 145 और तोपों का ऑर्डर दिया गया है। इसे चलाने के लिए आठ लोग लगते हैं। यह एक मिनट में सात गोले दागता है। इसके गोले की रेंज 24 से 40 किलोमीटर है। इसका गोला करीब एक के एम प्रति सेकंड की गति से चलता है। नंबर फोर, धनुष हाउत्सा। 155 मिलीमीटर कैलिबर की हॉवित्जर धनुष को साल 2019 में भारतीय सेना में शामिल किया गया है। ये बोफोर्स तोप का स्वदेशी वर्जन है। फिलहाल सेना के पास 12 धनुष हैं। 114 का ऑर्डर है। इसे चलाने के लिए 6 से 8 क्रू की जरूरत होती है। इसके गोले की रेंज 38 किलोमीटर है। बर्स्ट मोड में 15 सेकंड में तीन राउंड, इंटेंस मोड में 15 राउंड और सनस्टैंड मोड में 7 राउंड, यानी जैसी जरूरत हो वैसा हमला करने में सक्षम है। Number five, BrahMos supersonic missile. दुनिया की सबसे खतरनाक और घातक मानी जाती है ब्रह्मोस मिसाइल। यह एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। इसके कई वर्जन भारतीय military में तैनात हैं। 3000 किलोग्राम वजनी यह मिसाइल 8.4 मीटर लंबी है। ये 200 से 300 किलोग्राम वजन का पारंपरिक सेमी आर्मर पियर्सिंग और परमाणु हथियार ले जा सकती है। अलग अलग वर्जन 400 से लेकर 700 km range के हैं। इसकी सबसे खतरनाक बात यह है कि ये जमीन या समुद्र से मात्र तीन से चार मीटर ऊपर उड़कर जा सकती है। इससे दुश्मन के राडार को इसके आने का पता नहीं चलेगा। इसकी गति चार हजार नौ सौ उनतालीस किलोमीटर प्रति घंटा है। नंबर सिक्स, बराक आठ मिसाइलें। लंबी दूरी की जमीन से हवा में मार करने वाली मिसाइल। indian military के सभी विंग इसका इस्तेमाल करते हैं। 275 किलोग्राम की मिसाइल की लंबाई 4.5 मीटर है। इस पर 60 किलोग्राम का हथियार लगा सकते हैं। डिटोनेशन हार्ड टू किल है, यानी यह मिसाइल गिरी तो दुश्मन राख में तब्दील। इसका रॉकेट बिना धुआं छोड़े उड़ता है, इसलिए आसमान में दिखता नहीं। रेंज 16 से लेकर 30 किलोमीटर तक है, जो दो हज़ार चार सौ उनहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से उड़ती है। Number seven, Agni five missile. Bharat की सबसे ताकतवर मिसाइलों में से एक है आईसीबीएम। 50 से छप्पन हजार किलोग्राम वजन वाली इस मिसाइल की लंबाई 17.5 मीटर है।
ये 1500 किलोग्राम वजन का वॉरहेड उठा सकती है। इसमें सॉलिड फ्यूल रॉकेट लगा है, जो इसे पारंपरिक और परमाणु हथियार ढोने की ताकत देता है। रेंज 5500 km है, यानी इसकी रेंज में चीन, पाकिस्तान समेत आधी दुनिया आती है। Number eight, L C H Prachand. अपनी कैटेगरी में हल्के लड़ाकू हेलीकॉप्टर प्रचंड दुनिया का सबसे बेहतरीन हेलीकॉप्टर है। इसकी सबसे बड़ी उपयोगिता हिमालय पर मौजूद चीन सीमाओं की निगरानी में होगी। लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल वहां किया जाता है जहां पर फाइटर जेट्स की जरूरत नहीं होती। ये अत्यधिक ऊंचाई वाले इलाकों से लैंडिंग और टेक ऑफ कर सकता है, वहां पर हमला कर सकता है। सर्जिकल स्ट्राइक करने के लिए ये हेलीकॉप्टर ज़्यादा उपयुक्त होते हैं। Number nine, I F S Rafale fighter jet. Indian air force का multirole fighter jet Dassault Rafale अधिकतम 1912 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से उड़ता है। कॉम्बैट रेंज 1850 km है। अधिकतम इक्यावन हज़ार नौ सौ बावन फीट की ऊंचाई पर जा सकता है। इसमें 30 मिलीमीटर की एक 125 राउंड वाली ऑटोकैनन लगी है। इसमें 14 हार्डपॉइंट्स हैं वायुसेना के वर्जन के लिए और 13 नौसैनिक वर्जन के लिए, यानी सेनाओं के हिसाब से हथियार लगाने की सुविधा। इसमें हवा से हवा, हवा से जमीन, हवा से शिप और परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम मिसाइलें लगाई जा सकती हैं। इसके अलावा इसमें कई तरह के बम लगा सकते हैं। Number ten, L C A Tejas. देश में बना लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस छोटी लड़ाई के लिए घातक फाइटर जेट है, यानी 400 किलोमीटर से थोड़ी ज़्यादा रेंज। मतलब ये है कि इसे close air to ground operations में इस्तेमाल कर सकते हैं। दुश्मन के इलाके में छोटा मिशन करना है तो यह फाइटर जेट सबसे उपयुक्त है। अधिकतम स्पीड 1980 किलोमीटर प्रति घंटा है, यानी ध्वनि की गति डेढ़ गुना ज़्यादा। रेंज 1850 किलोमीटर है, लेकिन कॉम्बैट रेंज 500 किलोमीटर ही है, यानी पूरे हथियारों और ईंधन के साथ ये दुश्मन के इलाके में 500 किलोमीटर अंदर जाकर तबाही मचाकर आ सकता है। अधिकतम तिरपन हजार किलोमीटर की ऊंचाई तक जा सकता है। इसमें आठ हार्ड पॉइंट्स हैं, यानी हवा से हवा, हवा से सतह, एंटी रेडिएशन और एंटीशिप मिसाइलें तैनात की जा सकती हैं। इसके अलावा कई प्रकार के बमों से लैस किया जा सकता है।